ऐसा डॉक्टर jayshankar ने क्या कर दिया कि चाइनीज इतने परेशान हो गए? Because the Global Times is the official mouthpiece of the government of China.
अब डॉक्टर jayshankar की ओर से चीन डर गया है और वो छापने लगा है लेख।
ग्लोबल टाइम्स एक आर्टिकल लिखता है डॉक्टर jayshankar के ऊपर।
China को अब जाके कहीं ना कहीं एक जो भारत की फॉरेन पॉलिसी है उसकी हीट और उसका जो गर्माहट है वो सम, आप समझ में आ रही है।
जी हाँ, चीन का सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स डॉक्टर jayshankar से कांप रहा, खौफ में आ चुका है और वो इसके लिए अब डॉक्टर jayshankar के खिलाफ लेख छापने लगा।
और डॉक्टर jayshankar के ऊपर पर्सनल अटैक करता है ग्लोबल टाइम्स का आर्टिकल।
ग्लोबल टाइम्स ने एक आर्टिकल लिखा कि भाई किस तरह से भारत की जो फॉरेन, फॉरेन पॉलिसी है उसके अंदर एक jayshankar प्रॉब्लम।
दरअसल चीन का मुखपत्र है ग्लोबल टाइम्स, जिसने jayshankar को व्यक्तिगत रूप से टारगेट करते हुए एक लेख प्रकाशित किया। इस लेख का शीर्षक था India's diplomacy as an S Jaishankar problem.
अगर मुझे मौका मिले ना इंडिया घुसने का सिर्फ, तो इंडिया को तबाह करके वापस आऊंगा।
ठीक है। ठीक है।
और ग्लोबल टाइम्स का आर्टिकल अटैक करता है और डॉक्टर jayshankar को उल्टी सीधी चीजें बोलता है कि डॉक्टर jayshankar जो हैं वो China से परेशान हैं, China से जेलस हैं, China की तरक्की उनसे देखी नहीं जाती है, उनकी फॉरेन पॉलिसी गलत है, blah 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 blah. Global Times एक आर्टिकल लिखता है डॉक्टर jayshankar के ऊपर और डॉक्टर jayshankar के ऊपर पर्सनल अटैक करता है ग्लोबल टाइम्स का आर्टिकल। और ग्लोबल टाइम्स का आर्टिकल अटैक करता है और डॉक्टर jayshankar को उल्टी सीधी चीजें बोलता है कि डॉक्टर jayshankar जो हैं वो China से परेशान हैं, China से जेलस हैं, China की तरक्की उनसे देखी नहीं जाती है, उनकी फॉरेन पॉलिसी गलत है, ब्ला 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 ब्ला। फिर ग्लोबल टाइम्स का आर्टिकल, इंदिरा गांधी की डिप्लोमेसी इतनी अच्छी थी, जवाहरलाल नेहरू की डिप्लोमेसी इतनी अच्छी थी, इनकी तो डिप्लोमेसी बिल्कुल, ये सारी चीजें भी करता है। फिर वो एक और लांछन लगाता है कि ये तो जाके बिल्कुल अमेरिका के साथ बैठ गए हैं और हमारे खिलाफ हो गए हैं और हमें दुश्मन की नजरों से देखते हैं। ये सारी की सारी चीजें ग्लोबल टाइम्स लिखता है। और दोस्तों, अचानक ये आर्टिकल ग्लोबल टाइम्स ये इंग्लिश में भी छपा और चाइनीज में भी छपा ऑनलाइन, यानी कि पब्लिश करा गया ऑनलाइन, चाइनीज में और इंग्लिश में। और अचानक इंग्लिश वाला विड्रॉ कर लेता है ग्लोबल टाइम्स आर्टिकल, ये आर्टिकल गायब कर देता है। क्या हुआ? ग्लोबल टाइम्स ने आर्टिकल गायब क्यों करा अचानक? क्या इनकी स्ट्रैटेजी थी कि बोल दो बाकी लोग इसको, अ, सेव तो कर ही लेंगे, हाहाकार तो हो ही जाएगी, फिर हम इसको डिलीट कर देंगे चुपचाप। आदिल बराड़ एक जर्नलिस्ट है ताइवान में, वो कहता है कि ये नाम असली है ही नहीं, ये तो सूडोनिम है। सूडोनिम जैसे तकल्लुस इस्तेमाल करते थे पुराने टाइम, मतलब नाम उसका सही कुछ और है लेकिन उसने कुछ और नाम इस्तेमाल कर दिया। वो कह रहा है बंदा ऐसा है ही नहीं, वैंग डेमिंग नाम का कोई बंदा है ही नहीं, ये ताइवान का जर्नल, ताइवान में है जर्नलिस्ट बेस्ड, आदिल बराड़ है इसका नाम। और इसका ये कहना है कि साहब ये जो वैंग डेमिंग है ये फेक आईडी है, यानी कि चाइनीज सरकार एक फेक आईडी से एक आर्टिकल लिखवाती है डॉक्टर jayshankar को पॉइंट आउट करते हुए, और यहां तक कह देती है डॉक्टर jayshankar को कि वो भारत की जो प्रायोरिटीज हैं उसको आगे नहीं रख रहे, भारत के नेशनल इंटरेस्ट को वो प्रायोरिटाइज नहीं कर रहे हैं। डॉक्टर jayshankar ने कई ट्रिक्स यानी कि चालें इस्तेमाल करी हैं, डिप्लोमेटिक स्ट्रेटजीज इस्तेमाल करी हैं कई देशों के खिलाफ, और ये कह रहे हैं कि उनके पास वो मॉरल, वो नैतिक सेंस नहीं है जो जवाहरलाल नेहरू या इंदिरा गांधी के पास थी। दोस्तों मैं ये जानना चाहता हूं कि ऐसा डॉक्टर jayshankar ने क्या कर दिया कि चाइनीज इतने परेशान हो गए? Because the Global Times is the official mouthpiece of the government of China. Global Times का अगर आप ट्विटर आईडी देखेंगे, वो कहता है China's national English language newspaper under the People's Daily, under the People's Daily. Global Times is owned by the Chinese government. Global Times दोस्तों अपनी मर्जी से फुल स्टॉप और कॉमा नहीं बदल सकता जब तक ऊपर चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी उसको ना बोले। वो एक माउथ पीस है, वो एक भोंपू है चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का। ये पड़ गए डॉक्टर jayshankar साहब के पीछे। जो डॉक्टर jayshankar ने कुछ रिमार्क्स दिए थे और चाइना पिनक गया। चाइना को बहुत बुरा लगा कि डॉक्टर jayshankar ऐसा कैसे कह सकते हैं हमारे, और उसके रिटेलिएशन में दोस्तों, उसके रिटेलिएशन में ये आर्टिकल छपा है। डॉक्टर jayshankar ने बोला क्या? डॉक्टर jayshankar ने बोला है कि दुनिया को एक जनरल चाइना प्रॉब्लम है, और ये बात सच है यार, दुनिया को एक चाइना प्रॉब्लम है। बेसिकली डॉक्टर jayshankar का कहना है कि अगर आप यूरोप में जाएंगे उनसे बात करिए, अगर आप अमेरिका में जाएंगे उनसे बात करिए, आप दुनिया में किसी भी देश से बात करिए, वो कहेंगे कि हमें चाइना से प्रॉब्लम है। इनका कहना है go to Europe and ask them amongst the major economic और national security debates today, it's about China. Look at the United States of America, it is obsessed with China and rightly so in many ways. He added that India's problem with China was distinct due to the 4-year border standoff. बोल दिया डॉक्टर jayshankar ने मुंह। अच्छा, doctor Jaishankar is a diplomat, but sometimes he tends to speak very straight.
उन्होंने क्या बोला है कि नासूर, ये डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में है, लेकिन China को दर्द क्यों हुआ? क्योंकि अगर आप ये लैंग्वेज समझें तो आपको पता लगेगा कि डॉक्टर jayshankar ने चीन को बोल दिया नासूर है। यूरोप जाइए उनको चीन से प्रॉब्लम है, अमेरिका जाइए उनको चीन से प्रॉब्लम है, and rightly so, and rightly so. ये भी डॉक्टर jayshankar कह रहे हैं, बिल्कुल सही है। अगर उनको China से प्रॉब्लम है, अगर आप इकोनॉमिक प्रॉब्लम देखें तो है, नेशनल सिक्योरिटी प्रॉब्लम देखें तो है। जब चाइनीज ने ये सब डॉक्टर jayshankar की बातें सुनी, पिनक गए भाई लोग, और वहां पे डॉक्टर jayshankar के खिलाफ आर्टिकल छपने शुरू हुए, और जो सबसे बड़ा आर्टिकल छपा वो छपा ग्लोबल टाइम्स में। अच्छा दोस्तों, इसमें उन्होंने ये भी बोला है कि डॉक्टर jayshankar का जो करियर है, इसको कहते हैं ना जर्नलिस्टिक हिट जॉब्स। वो कहते हैं कि टाटा ग्रुप में थे after his retirement from the Indian foreign service, और सेकंड टर्म में of the narendra modi government ये मंत्री बने। तो क्या हुआ अगर टाटा ग्रुप में थे रिटायरिंग के बाद? तो मुझे एक बात समझ में नहीं आई, मुझे लॉजिक ही समझ में नहीं आया, और मुझे ये बात नहीं समझ में आई कि भाई जब तुम इतने बड़े चौधरी बने थे, जब तुमने डॉक्टर jayshankar के खिलाफ अपने खुद के अखबार में, यानी कि खुद के ऑनलाइन पोर्टल पे तुमने एक आर्टिकल छाप दिया, तो तुमने आर्टिकल ये फिर हटाया क्यों? किससे डर गए थे चाइनीज? किससे डर गए थे? मुझे ये बात समझ में नहीं आई। किसने धमकी दी चाइनीज को कि ये क्या बदतमीजी है, इसको उतारो? क्या ऐसा हुआ कि इंडिया से कॉल गया? क्या कुछ ऐसा हुआ कि भाई इन लोगों ने आपस में बातचीत करके आर्टिकल छाप दिया और ऊपर से, यानी कि चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के टॉप से, शी जिनपिंग के ऑफिस से उनको झाड़ पड़ी कि यार हम इंडिया के साथ मामले बेहतर करना चाहते हैं, तुम यहां पे बेवकूफी कर रहे हो, तुम उसके फॉरेन मिनिस्टर, इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर के खिलाफ तुम बकवास कर रहे हो। क्या ये बात हुई है? सोचने वाली बात है दोस्तों। लेकिन एक बात तो तय है कि ये जो है, this has come from the communist party. हो सकता है टॉप से ना आया हो, लेकिन कहीं ना कहीं से तो आर्टिकल आया है। और दोस्तों ग्लोबल टाइम्स किसी एरे गहरे नत्थू खैरे से तो लिखाएगा नहीं आर्टिकल, कोई ना कोई तो ऐसा बंदा होगा ना जिसको हम ये कह सकते हैं कि साहब ठीक है, this man is worth it, ये जो बंदा है ये इस लायक है कि ग्लोबल टाइम्स में लिखे। एग्जिस्ट ही नहीं करता भाई। मानो कि भूत लोग ढूंढ रहे हैं टॉर्च खोल के, वैंग डेमिंग कौन है, वैंग डेमिंग कौन है, कह रहा है ही नहीं कोई ऐसा, पता नहीं किसने आर्टिकल लिखा, डॉक्टर jayshankar को उल्टी सीधी बात बोली, जब प्रेशर आया आर्टिकल हटा दिया।